नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. क्या बिहार में वाकई में Pakadwa Vivah होता है? इस सवाल को अक्सर सोशल मीडिया पर उछाला जाता है। देखिए, जो लोग बिहार से हैं और जो लोग पूर्वांचल से हैं वो इस शब्द से भली भांति परिचित होंगे, लेकिन देश के अलग-अलग हिस्सों में रहने वाले लोगों के लिए आज भी Pakadwa Vivah एक बड़ा प्रश्न चिन्ह बना हुआ है। आपको बता दें कि बिहार के lakhisarai से एक और ऐसा हैरान करने वाला मामला सामने आया है। मामला क्या है, क्या कुछ हुआ है, आज हम इसी मौजू पर बातचीत करेंगे। और इस मौजू पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ Patna High Court के जाने माने Advocate deo prakash जी हैं। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बात करने का।
जी धन्यवाद।
जी, जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा कि lakhisarai से Pakadwa Vivah का एक मामला हैरान कर देने वाला मामला सामने आया। वकील साहब, पूरा मामला क्या है?
देखिए, Pakadwa Vivah तो सब रुक गया है। हम लोग जब हम लोग विद्यार्थी थे तो उस समय हम लोग वाइस चांसलर के पास गए थे भागलपुर यूनिवर्सिटी में कि भाई लड़का उठा उठा के हॉस्टल से सब ले जाता है, तो आप हम लोग को सुरक्षा दीजिए।
हम्म, हम्म। जी। हम्म। अच्छा। जी।
तो उसमें सुरक्षा में हम लोग को आर्म फोर्स मिला था हर एक हॉस्टल में, और एक मजिस्ट्रेट की भी पोस्टिंग हुई थी जो बीपीएससी किए हुए था।
हम्म, हम्म। अच्छा। जी, जी, जी।
बीपीएससी किए जो मजिस्ट्रेट थे, एक दिन वो सुबह में ही आ गए थे, उसमें फोर्स लता सोई हुई थी या तैयार हो रही थी, वो भी कुमारे थे, उनका भी हका अपहरण हो गया था।
हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा।
जो हम लोगों की सुरक्षा में थे, जो बड़ा मजाक का वस्तु उसमें बना था, उनका भी अपहरण हो गया।
उनका अपहरण हो गया था? जी।
और उसमें शादी उस समय बहुत जोरों पर थी, लेकिन बाद में चूँकि शादियाँ लगातार फेल हुई,
हम्म, हम्म, हम्म। मतलब कि आज से 20 साल पहले की बात बता रहे हैं आप।
बीस साल ना कहा जाए इसको, मोटा मोटी कहा जाए तो लगभग अड़तीस अड़तीस उनचालीस साल पहले की बात।
अच्छा, जी।
बहुत रैम्पेंट था, मतलब नए लड़के जो युवक थे, जो पढ़ने जो जो आईआईटी करते थे, जो कहीं जॉब में थे, वो बारात जाना बंद कर, कहीं बारात ही नहीं जाते थे, या कहीं बहुत रिजर्व रहना शुरू कर दिए थे, उनका किडनैपिंग शुरू हो गया था और लोग पकड़ के शादी कर देते थे और करने के बाद कहते थे अब लड़की को रखना पड़ेगा, फिर दस आदमी पर पंचायती किया, बोला अब हो गई शादी तो क्या करिएगा।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, हाँ, हाँ।
बड़े लोग का लाइफ बर्बाद हुआ। हमारा एक दो साथी भी था उसमें।
जी, जी। लेकिन हैरान करने वाली बात यह है वकील साहब कि अब भी ऐसे मामले सामने आ रहे हैं।
अब वो छिटपुट घटनाएँ हैं, उस ढंग घटनाएँ नहीं, चूँकि चूँकि माता पिता भी बाद में पछताए, क्योंकि शादी जो जोर ज़बरदस्ती से हुई, बहुत जगह तो लड़का सुसाइड कर लिया, बहुत जगह लड़की सुसाइड कर ली, बहुत घटनाएँ घटी, तो बाद में लोगों ने कहा नहीं ऐसी शादी नहीं करनी है, तो रुक गए।
हम्म, हम्म। हम्म। करवा दी, जी। हम्म, हम्म। हम्म। नहीं करनी है, ठीक है।
लेकिन अभी भी चूँकि कोई ओल का जड़ है, ये कभी जाता नहीं है, जदा कदा हो ही जाता है।
जी, हाँ, बिल्कुल। हम्म, हम्म।
ये घटना बड़ा ही अनोखा अभी भी हुआ है। लड़का नवादा का है, हाँ, लड़का नवादा का है, वो लड़का सिग्नल कोर में Army में काम कर रहा था, जम्मू एंड कश्मीर में पोस्टेड था, छुट्टी में गांव आया था, उस चाचा भी उसके Army में ही थे, दोनों साथ में ही गया था अशोक धाम पूजा करने के लिए।
lakhisarai का मामला। हम्म। अच्छा। जी। हम्म, हम्म। ठीक है।
अशोक धाम पूजा करने के लिए गया।
हम्म।
घटना जो है वो तेरह जून 2020 की है।
ठीक है।
पूजा करने गया और वहाँ गया तो उसको वहाँ पर लड़का जब फूल पत्ती खरीद रहा था पूजा के लिए, उसी समय कुछ लोग आए और उसको डैगर दिखा के बोले चलो फलाना बाबू बुला रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। अच्छा।
वो जो व्यक्ति थे उनका नाम था विपिन सिंह, उन्हीं की बेटी थी वंदना कुमारी।
ठीक है। जी।
<clears throat> उन्होंने पिस्टल दिखाया, बंदूक दिखाया, चचा को भी पकड़ा और बोला कि लड़की है सिंदूर डालो इसको।
हम्म। हम्म। अरे बाप रे।
और जब जब उन उस पर लड़का तैयार, लड़का भी आर्मी का था, लड़का तैयार नहीं हो रहा था, तो उसको लात जूता से, मुक्का से, थप्पड़ से मारा पीटा गया, लड़का मारा पीटा गया
जी। हम्म। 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 मारा पीटा गया आर्मी के जवान को।
आर्मी के जवान को। उसको महसूस हो गया कि अब अगर हम रिसिस्ट ज़्यादा करेंगे, बार बार रुका था गोली मार देंगे तुमको हम, तो हमारी जान चली जाएगी।
जी। हम्म हम्म। हम्म।
तो वो लोग एकदम ये हो गए, मतलब जिसको कहा जाए कि सरेंडर कर गए। उन्होंने सिंदूर डाल दी।
हम्म हम्म।
उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट भी किया कि कोर्ट में भी हमने सिंदूर डाला है, सिंदूर डाल दिया।
हम्म। ठीक है। हम्म। ठीक है। जी।
और उसके बाद उनके चाचा को शाम में अंधेरा होने पर छोड़ दिया गया और लड़के को एक अंधेरे रूम में बंद कर दिया गया।
हम्म। अच्छा। हम्म। ठीक है।
बोला ये लड़का को अंधेरे रूम में बंद कर दिए हैं, गांव जाओ, बारात लेके आओ, कुछ पैसा और सोना लेकर के आओ, अगर तुम सुबह कल तक नहीं आओगे तो लड़का को हम लोग गोली मार देंगे।
हम्म। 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 अच्छा।
और रखे हुए था किडनैप करके।
ठीक है।
लड़का रात में एन can प्रकार किसी भी तरह से वहाँ से भागने में सफल रहा।
हम्म हम्म। हम्म।
वो तीन चार बजे सुबह तक भाग गया वहाँ से।
लड़का भाग गया।
लड़का चाचा चाचा वहाँ से निकले, वो सीधे lakhisarai थाना गए और थाना में उन्होंने कहा केस दायर करिए, हमारे भतीजा को किडनैप किए हुए है, इस ढंग शादी किया है।
जी। हाँ। ठीक है। हम्म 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 हम्म।
थाना का तो आप जानते ही हैं कितने केस जाते हैं और वो केस वहाँ लेते नहीं हैं केस को।
हम्म। हम्म।
वैसे ही कोई अपना हुए हंसी मजाक मुड़ा दिए होंगे, अरे कि सब कहाँ से है, क्या मैटर है, हम लोग क्या पढ़ेंगे।
हम्म हम्म हम्म।
तो थाना में केस लिया नहीं।
केस नहीं हुआ। जी।
लड़का भी निकला, लड़का भी थाना गया, थाना वहाँ भी केस नहीं।
जी।
आप देखते हैं जब मुख्यमंत्री जी का दरबार लगता है तो मैक्सिमम केस ऐसा ही उनके पास आता है कि, कि, कि थाने वाले ने एफ आई आर नहीं लिया।
जी जी जी। हम्म हम्म। कि थाने वाले नहीं सुन रहे हैं, क्या करें?
ये ये क्रोनिक घटना है, पता नहीं क्यों इस ढंग घटना घट रही है, समझ में नहीं आता।
बिल्कुल बिल्कुल जी। बिल्कुल जी। हम्म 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 हम्म।
घटना तो जरूर कंप्लेंट ले लेना चाहिए, लेकिन खैर अब नए पढ़े लिखे लोग सब आ रहे हैं सब इंस्पेक्टर में, अब तो हो जाना चाहिए सब चीज़।
जी। हम्म हम्म। मतलब आप ये सोचिए कि एक आर्मी जवान की भी एफआईआर नहीं लिखी जा रही, नहीं लिखा जा रहा है, तो आम लोगों का और आम जनता का क्या?
किडनैपिंग हो गई, उसका एफ आई आर नहीं लिखा गया। और बहुत दिन पहले की बात नहीं है, ये तेरह छः दो, ये क्या नाम है, दो हज़ार तेरह का जून का घटना है, छः जन, छः जून, तीस जून दो हज़ार तेरह की घटना है और नहीं ली गई।
जी। 2013 की। जी। बिल्कुल। हम्म। जी। नहीं ली गई।
लड़के को चूँकि नेक्स्ट डे होकर के जाना था, अब जो छुट्टी ख़त्म हो गई थी, उसको कश्मीर जाना था, लड़का निकल गया कल होकर के, वहाँ गया और अपने कमांडेंट से जाके कहा कि मेरे साथ ऐसी घटना घटी है, हमको छुट्टी दीजिए, हम फिर जाएंगे, वहाँ कंप्लेन करेंगे कोर्ट में।
हम्म। हम्म। जी। हम्म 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 हम्म।
तो कमांडेंट ने कहा रुको जरा सा, हम चिट्ठी उसने लिख आवेदन जो लड़के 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 ने आवेदन दिया पहले कमांडेंट को, कमांडेंट ने उसी आवेदन को जोड़ करके कमिश्नर मुंगेर को पत्र लिख करके दिया कि आप इस पर कंसर्न पुलिस ऑफिसर से बात करके एफआईआर कराइए और उस पर एक्शन करवाइए।
आवेदन जी। ठीक है। हम्म। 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 बिल्कुल हाँ। जी।
लेकिन कमांडेंट साहब के पत्र का भी कोई असर नहीं हुआ, वैसे पड़ा हुआ रहा।
कोई असर नहीं हुआ। जी।
बाद में उस लड़के को छुट्टी दी गई और लड़का कुछ दिनों के बाद, एक आध महीना के बाद आके कंप्लेंट केस दायर किया।
हम्म। हम्म हम्म
कंप्लेंट केस जब दायर किया तो उस कंप्लेंट केस में जो कॉग्निजेंस हुआ है वो कॉग्निजेंस हुआ तीन सौ तेईस, तीन सौ इकतालीस, तीन सौ बावन, तीन सौ सतासी और तीन सौ पैंसठ I P C में, जिसमें तीन सौ पैंसठ I P C जो है वो किडनैपिंग की है और वो तीन सौ थ्री एटी सेवन जो है वो किसी को फियर में
हम्म। जी। ठीक है, ठीक है। हम्म। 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 अच्छा। 387 जी। डराने।
नहीं, गो, गोली मार देने का जो देते हैं कि जान मार देंगे उसको कहते हैं।
अच्छा, जी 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 जी। हम्म।
तीन सौ बावन है वो ऐसो जो मारते पीटते हैं उसको कहते हैं।
हम्म।
तो थ्री फोर्टी वन है किसी को पकड़ के रूम में बंद करना तो जिसको रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट कहा गया है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
तीन सौ तेईस भी वही मारने पीटने का वॉलंटरी है, सब जानबूझ किसी को लप्पड़ थप्पड़ मारना वो है।
हम्म। जी जी जी।
कॉग्निजेंस लिया गया। इसके बाद लड़की वालों ने साल दो साल के बाद 498 ए में उन्होंने केस कर दिया डॉरी प्रथा के अंदर कि हम तो इनके साथ गए, इनके घर पर गए, तीन चार दिन हम रहे भी, और ये हमसे इन्होंने दस लाख रुपया मांगा और मारुति गाड़ी मांगी।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म। अच्छा।
क्योंकि मेरे पिताजी देने में असमर्थ रहे, इसलिए इन्होंने हमारे साथ क्रुएल्टी की और हमको निकाल बाहर कर दिया।
जी। हम्म हम्म।
एक कहानी बना के जो होता है कर लोग इसका तो है ही, तो अपना वो कर दिए।
हम्म हम्म हम्म। जी।
लेकिन दो साल के बाद इस केस की घटना के दो साल उन्होंने केस किया,
हम्म। मतलब पहले लड़के ने केस किया और दो साल के बाद लड़की ने केस किया।
लड़की ने केस किया। फैमिली कोर्ट लड़कों के प्रति सिंपैथेटिक नहीं रह रही है। जैसे अभी हम लोगों के पास बहुत सारे केस आ रहे हैं, हम देख रहे हैं अब तो लड़का लड़की दोनों बराबर हो गया बहुत हद तक, लेकिन अभी भी फैमिली कोर्ट लड़कों के पक्ष में नहीं जा रही है, क्योंकि जज साहब उसमें तो जो डिस्ट्रिक्ट जज रैंक के, जो एडीजे रैंक के होते हैं वो बैठते हैं उसमें, लेकिन कहीं कहीं मेंटली उनका ये है कि उनके है कि लड़का लड़का ही गलती करता, लड़कियां गलती नहीं करती है।
हम्म हम्म। जी जी जी। हम्म हम्म हम्म। अच्छा। बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। ठीक है। ठीक है। जी।
वो घटना को समझे, लेकिन उन्होंने कुछ भी ना करके अभी तक इशू भी फ्रेम नहीं किया और सात साल के बाद 2020 में जाकर उन्होंने डिसमिस कर दिया, डिसमिस कर दिया केस को।
हम्म। अच्छा। डिसमिस कर दिया इस पूरे मामले को। जी जी जी।
जब डिसमिस कर दिया केस को तो ये केस जब डिसमिस हुआ है आपको सत्ताईस एक दो हज़ार बीस को, उस जजमेंट को लेकर के यहाँ ऑनरेबल Patna High Court में वो लोग आए एम ए केस में, फैमिली कोर्ट एक्ट का जो नाइन सेक्शन नाइनटीन वन है उसके अंतर्गत ये लोग यहाँ आए।
हाँ। जी। हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म हम्म। जी जी जी। हम्म।
यहाँ जब आए तो जस्टिस बैजंत्री और जस्टिस मालवीय और जस्टिस अरुण कुमार झा उनके उनके कोर्ट में मामला ही गया था और उनके कोर्ट में मामला गया।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
उन लोगों ने काफ़ी इस पर देखा और बहुत ही डिटेल में गए।
हम्म। ठीक है।
यहाँ तक उन्होंने पूछा कि केवल सिंदूर देने से ही शादी होती है, तो हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन फाइव में लिखा हुआ है कि नहीं, एक वो हवन जलता है और साथ में वो सात फिर सात सप्त, जिसको सप्तपदी कहा गया है, वो अपने हिंदी में गाना भी है कि जब तक पूरे न हो फेरे साथ तब तक नहीं दुल्हा दुल्हन हाथ, है ना गाना कोई सुने होंगे।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। सात फेरे। जी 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 जी। हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। जी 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 जी।
तो उसी सेक्शन का Hindu Hindu marriage act section five ही है, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने उसको कहा कि मैंडेटरी नहीं है, क्योंकि कोर्ट मैरिज में उसको कहाँ नहीं लिया जाता है।
हम्म हम्म। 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 ठीक है। हम्म।
कहा कि इनमें लेकिन हिंदू रिचुअल्स में है, रिचुअल्स में है, केवल सिंदूर देना ही शादी नहीं, सिंदूर तो रोज़ सिनेमा पिक्चर और नाटक में लोग देते रहता है।
है बिल्कुल जी। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
वो भी ज़बरदस्ती।
और रजामंदी भी ज़रूरी है।
रज तो उसके बाद वो सेक्शन ट्वेल्व में लिखा हुआ, सेक्शन ट्वेल्व के वन के सी में लिखा हुआ है कि दोनों आदमी कंसेंट से शादी किया है और कंसेंट भी फ्री विल होना चाहिए, कोई प्रेशर में नहीं होना चाहिए।
जी। हम्म। जी जी जी। कंसेंट हाँ। बिल्कुल हम्म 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 हम्म।
और कंसेंट देने के लायक दोनों, मान लीजिए उसमें लड़का पागल है, उसमें एक आदमी दारू पिए हुए है, एक आदमी नाबालिग है, तो नाबालिग के कंसेंट का वैल्यू नहीं है।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल हम्म। किसी भी बिल्कुल जी। हम्म हम्म।
तो उसमें कहा कि दोनों कंसेंट देने के काबिल होना चाहिए और कंसेंट देने के बाद वो तभी शादी में जो है सो वैलिड हो गया, अदरवाइज इनवैलिड हो जाएगी, वॉइड हो जाएगा।
हम्म हम्म। ठीक है ठीक जी। हम्म हम्म हम्म।
उन्होंने कंसेंट नहीं दिया, उन्होंने कहा हमें तो मारपीट कराया गया, हम तो कोर्ट गए, कोर्ट हमारा लिया नहीं, यदि हम हम तो थाना गए, थाना लिया नहीं, कोर्ट ने हमें सात साल झुलाया और सात साल के बाद डिसमिस कर दिया केस को।
ठीक है। जी जी जी। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
आज तक हम कुमारे बैठे हुए हैं और केस को हम झेल रहे हैं, हम Army के जवान हैं।
जी। बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
तो कोर्ट ने, जस्टिस बैजंत्री ने कहा कि भाई इसका जो कोरोबरेटिव फैक्ट्स है वो दिखाइए, इशूज़ क्या है वो दिखाइए, क्योंकि जब शादी हुई होगी तो बारात गई होगी, तो बारात का फोटो दिखाइए।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल। फोटो दिखाई, फोटो मांग लिया गया।
तो फोटो मांग लिया गया, फोटो भी देखा, देखा फोटो को एग्जामिन नहीं किया गया था, नीचे नीचे वाले lakhisarai फैमिली को ना फोटो एग्जामिन नहीं किया गया।
जी। अच्छा। ठीक है। और फोटो ने तमाम चीज को साफ कर दिया, मतलब दूध का दूध और पानी का पानी।
फोटो में केवल कुछ कहा, फोटो में कौन लोग हैं नाम केवल चा, उनके चाचा का फोटो है, वो भी ऐसा फोटो से, फोटो देखने से पता लग रहा है कि ज़बरदस्ती शादी हो रही है।
जी जी। ठीक है। तो फिर शक हुआ। जबरदस्ती शादी हो रही है।
उसके गांव का, उसके परिवार का कोई व्यक्ति वहाँ उपलब्ध नहीं था फोटोग्राफ में।
जी। हम्म हम्म हम्म।
उन्होंने कहा कोई फैक्ट आपके पास शादी का हो, कोई निमंत्रण कार्ड उस समय का हो, कोई और बात हो, या लड़की आपकी साथ में रही हो, ऐसा कोई प्रूफ है, लड़की गई हुई तो द्वार पूजन हुआ होगा, कुछ कुछ भी।
हम्म। कुछ नहीं। जी जी। बिल्कुल हाँ हम्म हम्म। हम्म हम्म बिल्कुल जी।
आजकल तो हर, आजकल तो लोग जहाँ चलते फिरते हर चीज़ का खाना अर्घ देते, देखिए कितना फोटो आया है।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
तो लोग देख, हम भी देखे थे अर्घ में लोग सूप, मैंने सूप की तरफ नहीं देखते, भगवान की तरफ नहीं देखते थे, अपना चेहरा कैमरा की तरफ लगा के देखते थे।
हम्म हम्म। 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 तो मतलब कि कुछ भी प्रूव नहीं कर पाए।
कोई फोटोग्राफ नहीं दे पाए।
ठीक है ठीक है।
और लड़के ने दिया, वो कमांडेंट की चिट्ठी दी जो कमिश्नर साहब को गया, वो सारी घटना लड़का बोला कि एक दिन भी हम साथ न रहे हैं, न हम साथ रहे हैं, और न जो मैरिज का एक बहुत ही इंटीग्रल पार्ट है कि शारीरिक संबंध दोनों में स्थापित हुआ है कि नहीं हुआ है, तो वह भी बोला कि नहीं हुआ है।
जी। हम्म हम्म हम्म। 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 ठीक है। जी। हम्म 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 हम्म। हम्म।
तो ऐसे केसेज में जस्टिस बैजंत्री का और जस्टिस अरुण कुमार झा के कोर्ट ने 10 नवंबर 2023, मतलब वहाँ भी तीन साल लगा है, 10 नवंबर 2023 को शादी को नल एंड वॉइड कर दिया।
हम्म हम्म। हम्म। ठीक है हाँ। जी। अच्छा।
बोला कि ये, और उनका जो फैमिली कोर्ट के ऑर्डर को सेट असाइड किया।
जी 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 हाँ।
सब मिला के लड़के को 10 साल लड़का संघर्ष किया, जो शादी जबरदस्ती की गई उसको तोड़ने में 10 साल समय लग गया, लग गया उसको।
जी। दस साल का वक्त लग गया वकील साहब। लेकिन वकील साहब ये भी हम समझना चाहेंगे कि दस साल का जो ये पूरा वक्त लगा है उसके पीछे का कारण क्या है? क्या सबूत का अभाव था उस वक्त? क्या कुछ था? क्या पक्ष मजबूत नहीं था लड़के का?
नहीं नहीं नहीं, लोग प्रिजुडिस भावना से चलते हैं। कुछ एक लोग लगते हैं लड़का एक लड़के की ही गलती होगी, पैसा मांगा होगा, दहेज मांगा होगा, नहीं दिया होगा, एक मन में भावना लोग को रहती है।
जी। हाँ हाँ हाँ। मन में भावना जी।
जबकि उसमें जो फैक्ट्स है और खुद उन्होंने कहा है, जो रिस्पोंडेंट यहाँ जो वंदना कुमारी है उनके तरफ जो कहा गया, एक जगह कहा गया अशोक धाम में शादी हुई है, दूसरी जगह कहा गया कि नहीं हमारे घर पर शादी हुई है, तो फैक्ट्स में भी वेरिएशंस था उस केस में, फोटोग्राफ भी नहीं था, ये केस कम दिन में होना चाहिए था।
जी। हाँ। हम्म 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 हम्म। अच्छा। अच्छा। तब भी दस साल का वक्त लग गया। जी। हाँ।
खैर Patna High Court के बहुत ही सुलझे हुए जज के पास गए जिन्होंने दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया, लड़का वहाँ से बेमाक बच गया।
बिल्कुल जी। पानी कर दिया, बिल्कुल। ठीक है, तो वकील साहब हम जानना चाहेंगे कि सजा क्या होती है, मतलब Pakadwa Vivah जो लोग करते हैं या कराते हैं, सजा क्या है?
और अब वो सज़ा तो जो वहाँ कंप्लेंट केस का उसकी क्या परिणति हुई हमको नहीं पता।
जी। हाँ हाँ।
उसमें सज़ा जो होगी, जो लोग पकड़े, लड़के के पिताजी का नाम विपिन सिंह है, वो केस को फॉलो करेगा तो सज़ा भी उनको होगी ही, सज़ा नहीं होगी ऐसी बात नहीं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
लड़की का ज़िंदगी उन्होंने अपनी बेटी की ज़िंदगी खुद बर्बाद किया अपने क्रिमिनल एक्शन से, और लड़का भी बेचारा बे बेमतलब का उस चक्कर में पड़ गया कि भाई वो अशोक धाम में पूजा करने गया और फूल खरीद रहा है पूजा कर, वहाँ पकड़ के आप जबरदस्ती के साथ शादी कर दिया।
जी। बिल्कुल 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 जी। हम्म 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 हम्म। हम्म। जबरदस्ती जी।
इस जजमेंट से जो मुख्य बात निकल के आएगी कि जो बिहार में जो इक्का दुक्का अभी भी जहाँ तहाँ जो पकड़ौआ शादी हो रहा है, जब फोर्सेबल मैरिज हो रहा है, अब वो नहीं करेंगे, क्योंकि एक, एक बुलेट जजमेंट सामने आ गया।
हम्म हम्म हम्म। हो रहा है जी, वो लोग सावधान हो जाएं। हाँ। हम्म। लेकिन जी बुलेट जजमेंट तो आ गया है वकील साहब, लेकिन सवाल ये भी है कि जो इससे पहले Pakadwa Vivah जो जो मामले हुए हैं, सामने आए हैं, तो हम जानना चाहेंगे कि तमाम Pakadwa Vivah, तमाम पकड़ौआ जो शादियां हुई हैं, तमाम शादियां अवैध हो गई?
अब अगर इस ढंग के केस अगर फैमिली कोर्ट में चल रहे होंगे तो उस पर भी असर पड़ेगा इस केस का, क्योंकि ये, ये जो हाई कोर्ट का आदेश है ये बाइंडिंग हो जाएगा उनके ऊपर, उनको मानना पड़ेगा इन चीज़ों को।
हाँ हाँ। उस पर भी असर पड़ेगा। जी जी। हम्म हम्म।
Pakadwa Vivah को किसी भी हालत में उन लोगों को अवैध डिक्लेयर करना चाहिए, अवैध डिक्लेयर करने का
स्वीकार नहीं किया जाएगा, मतलब वो जो तमाम शादियां हुई हैं वो भी अवैध।
हाँ, वो नल एंड वॉइड का उसमें सेक्शन लगा हुआ है, कौन शादी वॉइड है और कौन वॉइडेबल है।
जी जी जी। हम्म हम्म।
तो ये वॉइडेबल मैरिज था, चूँकि इसमें सहमति नहीं थी और इसको वॉइड डिक्लेयर कर दिया गया, सेटिस्फाइड कर दिया।
हम्म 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 हम्म। ठीक है। जी जी जी।
केस लड़का को तो त्राण मिला, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि दस साल समय लग गया, सात साल से यहाँ लगा फैमिली कोर्ट में और तीन साल हमारे ऑनरेबल हाई कोर्ट में लग गया समय।
बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
खैर यहाँ एक अच्छे बेंच में गया और मामला दूध का दूध और पानी का पानी हो गया।
अच्छे, बिल्कुल बिल्कुल। पानी का पानी हुआ।
उन्होंने काफ़ी इसको इनसाइट में जाकर के देखा और, और न्याय उनको मिल गया।
ठीक है ठीक है। हम्म। अच्छा, क्या बिहार में Pakadwa Vivah को लेकर कोई कानून है वकील साहब?
वो तो जो आईपीसी दंड जो नीति है किसी को यही सब है, तीन सौ तेईस, तीन सौ इकतालीस जो आपको मैंने बताया, तीन सौ बावन, तीन सौ सतासी, उसमें कोई अलग से कोई इसका कानून नहीं बना है।
जी जी जी। अलग से कोई कानून नहीं है जी।
लेकिन अभी ये काफ़ी घट गया था।
हम्म हम्म।
ये हम लोगों के समय बहुत ज़्यादा, जहाँ जिस समय हम लोग पढ़ते थे उस समय बहुत जोर चला था।
हम्म हम्म हम्म। जी।
हम लोग की माँ कहती थी बाराती मत जाओ, बाहर मत जाओ, ये मत करो।
अच्छा जी।
मैंने आपको कहा ना कि हम लोग हॉस्टल में आर्म फोर्स मिला था और मजिस्ट्रेट में मजिस्ट्रेट साहब उठा के लेके चला गया, शादी कर दिया।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल आपने बताया। जी। जी जी जी। चलिए, तो सुना आपने क्या कुछ बता रहे हैं वकील साहब। देखिए, अक्सर कहा जाता है कि justice delayed is justice denied, लेकिन इस मामले में जस्टिस डिले ज़रूर हुआ है लेकिन जस्टिस डिनाइड नहीं हुआ है।
ये कह सकते हैं कि देर है लेकिन देर है लेकिन अंधेर नहीं है।
जी बिल्कुल, देर है लेकिन अंधेर नहीं है। तो ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।